Doctor Vinod Pankaj Mishra and you are welcome in my YouTube channel Pankaj Institute of English. So dear friends, I am here with vocabulary for English speaking. These sentences are common sentences which we use in our daily life. इसी प्रकार के सेंटेंस हम मॉर्निंग टू इवनिंग यूज करते हैं। तो डियर फ्रेंड, इनको इंग्लिश में कैसे बोलते हैं या इनका क्या, क्या ट्रांसलेशन होता है, यदि आप भी जानना चाहते हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन को प्रेस करिए तथा इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए। आगे देखते हैं, मैंने उसे मुंह तोड़ जवाब दिया, उसने हम सबको धोखा दिया, उसे दूसरा मौका दो, मुझे ऐसा नहीं लगता है, देर हो रही है, यदि मेरे पंख होते तो इसमें दस वर्ष लगेंगे, उसने इस्तीफा दे दिया, हर कोई पैसे के पीछे भाग रहा है, मुझे समझाने दो, मकान किराए से देना है, यह आपका व्यक्तिगत मामला है, आप अपना आपा मत खोइए, आप अच्छी तरह से परिचित हैं, कीमत चुकाओ, आप कोई राज छिपा नहीं सकते हैं, किसी के ऊपर धौंस जमाने की आदत। तो डियर फ्रेंड, इसी प्रकार के सेंटेंस जो है हम पर डे, पर डे लेकर के आते हैं, तो देखते हैं इनको कैसे इंग्लिश में बोलते हैं। सबसे पहले लिखा है, मैंने उसे मुंह तोड़ जवाब दिया। डियर फ्रेंड, जब कोई किसी को कुछ कहता है और उसी लैंग्वेज में, उसी के लैंग्वेज में हम उसको जवाब देते हैं तो कहते हैं कि मैंने उसे मुंह तोड़ जवाब दिया। तो इसको इंग्लिश में बोलेंगे I gave him good retort. I gave, I gave him good retort, good retort, मैंने उसे मुंह तोड़ जवाब दिया। नेक्स्ट सेंटेंस लिखा है, उसने हम सबको धोखा दिया। कई बार कोई, कई लोग ऐसे होते हैं, कुछ स्कीम बताते हैं और कई लोगों को लालच दे करके, अ, बोलते हैं कि इस प्रकार से आपका पैसा दुगना हो जाएगा, आपकी ज्वेलरी दुगनी हो जाएगी, और जब आपको बाद में रियलिटी पता चलती है तब हम यही कहते हैं कि उसने हम सबको धोखा दिया। He betrayed, betrayed, he betrayed all of us. Betrayed मतलब होता है धोखा देना। नेक्स्ट सेंटेंस लिखा है, उसे दूसरा मौका दो। कई बार किसी व्यक्ति को हम फर्स्ट चांस देते हैं, although he has good capacity to do the work, but that time if he could not do then we should give him another chance. तो यदि पहली बार में कोई व्यक्ति सफल नहीं होता है और, अ, हम जानते हैं कि उसके अंदर कैलिबर है, उसके अंदर कैपेसिटी है, उसके अंदर एबिलिटी है, तो हम कहते हैं उसे दूसरा मौका दो। तो उसे दूसरा मौका दो, इसको बोलेंगे give him another chance. Give him another chance, give him another chance, उसे दूसरा मौका दो। मुझे ऐसा नहीं लगता है। कई बार हम किसी ऐसे व्यक्ति पर विश्वास करते हैं और कहते हैं कि वह तो देखिएगा सबका विश्वास जीत लेगा, या वह इस, इस रेस को जीत लेगा, या वह इस काम को सबसे पहले, अ, करेगा। लेकिन यदि किसी व्यक्ति को लगता है कि वो ऐसा नहीं कर सकता है तो बोलता है मुझे ऐसा नहीं लगता है, तो मुझे ऐसा नहीं लगता है, इसको इंग्लिश में बोलेंगे I don't think so, I don't think so, मुझे ऐसा नहीं लगता है। देरी हो रही है, कई बार बोलते हैं देरी हो रही है, थोड़ा जल्दी करो, देरी हो रही है, समय समाप्त हो रहा है, देरी हो रही है, हमारी बस निकल जाएगी, तो देरी हो रही है, इसको इंग्लिश में बोलेंगे it's getting late, it's getting late, देरी हो रही है। यदि मेरे पंख होते तो, these are the imaginary sentence, क्योंकि आदमी के पंख नहीं हो सकते हैं, लेकिन फिर भी कभी-कभार हम यदि ऐसा बोलते हैं कि यदि मेरे पास पंख होते तो, if I had wings, if I had wings, यदि मेरे पंख होते तो। कोई भी काम करने में समय लगता है, जैसे कभी हम कहना चाहते हैं कि ये कोर्स करने में आपको छः माह लगेंगे, या इस कार्य को होने में दस वर्ष लगेंगे, या इस शहर को बदलने में दस वर्ष लगेंगे। तो यदि हम किसी से चा-, कहना चाहते हैं कि इसमें दस वर्ष लगेंगे तो इसको बोलेंगे it will take, it will take a decade. Decade, decade मतलब होता है टाइम ऑफ टेन इयर्स, दस वर्ष के समय को दशक कहते हैं, तो इसमें दस वर्ष लगेंगे, it will take a decade. उसने इस्तीफा दे दिया, अच्छी नौकरी होने के बावजूद उसने इस्तीफा दे दिया, उसे और अच्छी जॉब मिल गई इसलिए उसने इस्तीफा दे दिया, उसका मन नहीं लग रहा था इसलिए उसने इस्तीफा दे दिया, उसने इस्तीफा दे दिया, इसको बोलेंगे ही रिजाइंड, ही रिजाइंड, उसने इस्तीफा दे दिया। हर कोई पैसे, पैसे के पीछे भाग रहा है। डियर फ्रेंड, आज के समय में पैसा सब कुछ तो नहीं, लेकिन पैसे के बिना भी कुछ नहीं है। तो यदि हम कोई, इसीलिए यही कारण है कि हर कोई पैसे के पीछे भाग रहा है, हर कोई पैसे के पीछे भाग रहा है, इसको इंग्लिश में बोलेंगे everyone, everyone is running, everyone is running behind money, behind money, everyone is running behind money.
मुझे समझाने दो। कई बार ऐसा बोलते हैं कि आपके कहने से काम नहीं हो रहा है, मुझे समझाने दो। आपके कहने से उसकी बातें समझ में नहीं आएंगी, मुझे समझाने दो। तो मुझे समझाने दो, इसको बोलेंगे let me, let me explain, let me explain, मुझे समझाने दो। नेक्स्ट सेंटेंस लिखा है मकान किराए से देना है। डियर फ्रेंड्स, कई बार ऐसा होता है कि हम चाहते हैं कि यदि हमारे ज़रूरत से ज़्यादा, अ, घर है, मकान है, तो उसको किराए से दे दें। तो यदि आप किसी से कहना चाहते हैं कि मकान किराए से देना है तो इसको बोलेंगे the house is to let, house is to let, मकान किराए से देना है। कई बार दो लोग आपस में बात कर रहे थे, कोई तीसरा व्यक्ति बोलता है तो बोलते हैं कि आप बताइए, आप कुछ राय दीजिए, आप फैसला कीजिए। तो हम कह सकते हैं यदि हम ये कहना चाहते हैं कि यह आपका व्यक्तिगत मामला है, मैं क्या बोलूं, तो यह आपका व्यक्तिगत मामला है, इसको इंग्लिश में बोलेंगे this is your personal matter, this is your personal matter, यह आपका व्यक्तिगत मामला है। आप अपना आपा मत खोइए। तो जब कभी भी हम कुछ ऐसी बात कहते हैं कि लोग उससे नाराज़ हो जाते हैं तो हम बोलते हैं कि आप अपना आपा मत खोइए। You don't lose your temper, you don't lose your temper, you don't lose your temper, आप अपना आपा मत खोइए। आप उसके साथ अपना बिजनेस शुरू करने जा रहे हैं, आप अच्छी तरह से परिचित हैं, आप उससे अच्छी तरह से परिचित हैं, या आप अच्छी तरह से परिचित हैं कि वो कैसा व्यक्ति है। इस प्रकार के सेंटेंस हम बोलते हैं। तो आप अच्छी तरह से परिचित हैं, इसको इंग्लिश में बोलेंगे you are well familiar, you are well familiar, आप अच्छी तरह से परिचित हैं। कीमत चुकाओ, आपने उसको इतना बढ़ाया है, अब आप कीमत चुकाओ। आपने ऐसा काम किया है, अब कीमत चुकाओ। तो कीमत चुकाओ को बोलते हैं पे, पे the price, पे the price. आप कोई राज छिपा नहीं सकते हैं। कई बार ऐसे होता है किसी व्यक्ति को हम कोई अपना सीक्रेट बताते हैं, वह तुरंत ही दूसरे को बता देता है, जबकि आपने बोला होता है कि किसी को मत बताना। तो आप बोलते हैं you can't, you can't hide any secret, any secret, आप कोई राज छिपा नहीं सकते हैं। और डियर फ्रेंड्स, कुछ लोगों की आदत होती है किसी के ऊपर धौंस जमाने की आदत। कई लोगों की आदत होती है वो अपने आप को मालिक समझते हैं और कुछ न कुछ आदेश देते रहते हैं, तो इसको बोलते हैं habit of bossing, habit of हैबिट ऑफ वॉशिंग, धौंस जमाने की आदत। तो dear friends, these are very interesting and easy sentence. If you want to speak these kind of sentence, then you must read again and again or write again and again or at least listen again and again these sentence and you will be able to speak English. तो देखते हैं एक बार शुरू से लास्ट तक। मैंने उसे मुंह तोड़ जवाब दिया। I gave him good retort, I gave him good retort. उसने हम सबको धोखा दिया। He betrayed all of us, he betrayed all of us. उसे दूसरा मौका दो। Give him another chance, give him another chance. मुझे ऐसा नहीं लगता है। I don't think so, I don't think so. देर हो रही है। I it's getting late, it's getting late. यदि मेरे पंख होते तो। If I had wings, if I had wings. इसमें दस वर्ष लगेंगे। It will take a decade, it will take a decade. उसने इस्तीफा दे दिया। He resigned, he resigned. हर कोई पैसे के पीछे भाग रहा है। Everyone is running behind money, everyone is running behind money. मुझे समझाने दो। Let me explain, let me explain. मकान किराए से देना है। The house is to let, the house is to let. यह आपका व्यक्तिगत मामला है। This is your personal matter, this is your personal matter. आप अपना आपा मत खोइए। You don't lose your temper, you don't lose your temper. आप अच्छी तरह से परिचित हैं। You are well familiar, you are well familiar. कीमत चुकाओ। Pay the price, pay the price. आप कोई राज छिपा नहीं सकते। You can't hide any secret, you can't hide any secret. और किसी के ऊपर धौंस जमाने की आदत, habit of boasting, habit of boasting. तो डियर फ्रेंड्स, इसी प्रकार के सेंटेंस आप प्रैक्टिस करके अंग्रेजी बोल सकते हैं। तो यदि आपको ये सेंटेंस अच्छे लगे हों, पसंद आए हों, तो इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए और यदि आप चैनल के लिए नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन को प्रेस करिए ताकि इस प्रकार के वीडियो आप तक पहुंच सकें। Thank you for watching.